प्रॉब्लम नंबर वन कह रहा है Eachofthefollowingpiecharts give you different pieces of information about your class, find the fraction of the circle representing each of these information. Okay बच्चों, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को मैं आपको करके दिखाता हूं। नाउ देखिए सबसे पहले पार्ट वन देखिए बच्चों। तो इस पाई चार्ट में आप देखोगे पार्ट वन में आपसे क्या बोला जा रहा है, यहां पर देखिए बच्चों 50% क्या है, गर्ल्स हैं, 50% बॉयज हैं, ठीक है। आपकी क्लास में 50% गर्ल्स हैं, 50% बॉयज हैं। तो fraction of the girls representing the fraction, ये यहाँ पे हमने कुछ लैंग्वेज लिखी हुई है, आपको देखने के लिए अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा। Fraction of the circle representing the girls, ठीक है, ध्यान से चेक करिए। फ्रैक्शन, अब इसका मीनिंग मैं आपको समझाऊंगा, वो सब तो आप नोट करते रहना। फ्रैक्शन ऑफ द गर्ल्स या फ्रैक्शन ऑफ द गर्ल्स नहीं, fraction of the circle, fraction of the circle of the circle representing, representing girls. बच्चों अब ध्यान से देखिए जरा, सुनिए मेरी बात ध्यान से। 50% गर्ल्स 50% बॉयज, तो डिनोमिनेटर में हम क्या रखते हैं, टोटल, हमेशा याद रखिएगा। डिनोमिनेटर में नीचे हम क्या रखते हैं, टोटल, और ऊपर हम क्या रखते हैं, जिसके बारे में बात हो रही है। यहाँ गर्ल्स के बारे में बात हो रही है तो ऊपर हम किसका परसेंटेज रखेंगे, गर्ल्स का, और नीचे रखेंगे हम टोटल। ओके स्टूडेंट्स, अब देखिए बच्चों टोटल परसेंटेज क्या है यहाँ पर, ऑब्वियसली भाई टोटल परसेंटेज तो 100% होता है, ऑब्वियसली टोटल परसेंटेज 100 होता है, ठीक है ना, 50 ये 50 ये टोटल हो गया 100%, ठीक है। सो डिनोमिनेटर में हम क्या रखेंगे, 100%, यानी कि 100 रख देंगे, ठीक है ना, 100 रख देंगे। ओके, और न्यूमरेटर में हम क्या रखेंगे, गर्ल्स कितने परसेंटेज हैं, 50% गर्ल है, तो 50 रख दिया। यहां से आंसर आ जाएगा 0 से 0 गया, 5 वन था 5 5 2 था, ये लीजिए यहां से आंसर कितना आ गया बच्चों, 1/2 आ गया। ओके, तो fraction of the girls represent, fraction of the circle representing girls, ठीक। अब इस बात का आप मतलब समझो, इस बात का यह मतलब है कि अगर सर्कल को हम अज्यूम करें टू पार्ट्स में, तो उस टू पार्ट में अगर सर्कल के टोटल टू पार्ट्स हैं तो उसमें से वन पार्ट क्या है, गर्ल्स है। वन पार्ट, देख लो आप, सर्कल के टू पार्ट्स हैं यहाँ पर, उसमें से वन पार्ट किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, गर्ल्स को। इसी तरीके से बच्चों जब आप fraction of the circle representing boys आप निकालोगे बच्चों, ओके, तो वो भी कितना आ जाएगा, वन बाय टू। वो मैं आपको करके नहीं दिखा रहा हूँ। 50% बॉयज है divided by hundred one by two, यानी कि टोटल सर्कल के कितने पार्ट्स अगर हम लोग करें, टू पार्ट्स, तो उसमें से वन पार्ट क्या होगा, गर्ल को शो करेगा। और इसी तरीके से अगर टोटल सर्कल के टू पार्ट है, वन पार्ट टू पार्ट, तो वन पार्ट उसमें से किसको शो करेगा, बॉयज को। ओके, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का भी मतलब यही होता है, ठीक है ना। अब यहां से आप देख लीजिए बच्चों, दूसरा पार्ट मैंने किया नहीं है, ये लैंग्वेज आपकी लिखी है, fraction of the circle representing the girls, 50% girls हैं, 50 upon hundred, one upon two, fraction of the circle representing the boys 50%, 50 upon hundred, one upon two. तो ये इजी हो जाएगा पार्ट वन। अब पार्ट टू पे आ जाइए बच्चों। ओके, सो पार्ट टू में भी इसी तरीके से होगा, ध्यान से चेक करिए, पार्ट टू में भी इसी तरीके से होगा। देखिए ट्रांसपोर्ट टू स्कूल, ठीक। अब स्कूल जाने के लिए कौन से ट्रांसपोर्ट का यूज करते हैं? 40% जो बच्चे हैं वो वॉकिंग करते हैं, ठीक। तो fraction of the circle representing walk कितना हो जाएगा बच्चों? वॉक के लिए लैंग्वेज वहां लिखी हुई आप देख लीजिए। नीचे हम कितना रखेंगे? टोटल। टोटल कितना होता है चेक कर लो, 40 प्लस 20 कितना होता है? 60, 60 प्लस 40 हो गया 100। तो नीचे रखेंगे टोटल 100%, 100 में से वॉक का कितना है 40, ये लीजिए, ये कैंसिल हो गया। और यहाँ से टू टू ज़ा, ये देखिए टू टू ज़ा और टू फाइव ज़ा। ओके स्टूडेंट्स, ये लीजिए टू बाय फाइव आ गया यहाँ पर। ओके स्टूडेंट्स, कितना आ गया? टू बाय फाइव आ गया। अब लेकिन यहाँ पर बात ये है कि बच्चे बोलेंगे सर यहाँ तो टोटल कितने पार्ट हैं? 1 2 3 पार्ट्स हैं, है ना। यहाँ पर टोटल कितने पार्ट हैं? अ, 3 पार्ट्स हैं। तो लेकिन डिनोमिनेटर में 5 आ रहा है, 5 पार्ट तो नहीं यहाँ पे समझ में आ रहा है हमें, मतलब दिख नहीं रहा है ना। वहां पे तो दिख रहा था 2 पार्ट्स हैं, उसमें से 1 पार्ट गर्ल है, 1 पार्ट बॉय है। कोई बात नहीं, इसका मतलब ये है, वो कहना ये चाहता है pie chart या सर्कल ग्राफ का ये मतलब होता है कि टोटल का कितना पार्ट, टोटल का कितना पार्ट, टोटल का कितना फ्रैक्शन वॉकिंग का है। तो टू बाय फाइव का ये मतलब है कि total two by fifth of total, two by fifth of total बंदे जो क्या करते हैं, वो क्या करते हैं, वॉकिंग करते हैं, ठीक। अगर हम टोटल को 100 मान लें, खुद सोचो, मैं वेरीफाई कर रहा हूं यहाँ पे, समझो, अगर आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, अगर हम टोटल को 100 मान लें, 100%, तो 100 का टू बाय फाइव कितना हो जाएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव ट्वेंटी ज़ा ट्वेंटी इंटू टू कितना आ जाएगा, 40%, ठीक। आ गया कि नहीं आ गया बताइए। अगर हम टोटल को 100% मान लें तो उसका 40% वॉकिंग कर रहा है, ये इस बात का मतलब है। टू बाय फाइव आ गया ना, यानी कि वॉकिंग जो कर रहे हैं उनका नंबर क्या है, टोटल का टू बाय फाइव, टोटल का टू बाय फिफ्थ पार्ट जो है वो क्या कर रहे हैं, वॉकिंग कर रहे हैं। अब इसका मीनिंग समझ में आया, ठीक है। सुनो, fraction of the circle representing walk is equal to two by five, ये हमने आपको निकाल के दिखा दिया। अब आप कर लोगे, बताइए बच्चों, सिमिलरली आप निकाल लोगे, साइकिलिंग का निकाल लोगे बताइए। हाँ, साइकिल से जो बच्चे जाते हैं, साइकिल का कैसे निकालेंगे बताइए। ये लीजिए, टोटल कितना हो गया 100, नीचे रखेंगे 100, ऊपर साइकिल का कितना हो गया 20, ये लीजिए कितना आ जाएगा वन बाय फाइव, यानी कि टोटल का वन बाय फिफ्थ पार्ट जो है वो क्या है, टोटल का वन बाय फिफ्थ पार्ट जो है वो क्या है, साइकिल है। टोटल को अगर आप 100 मानोगे, 100 इंटू वन बाय फाइव करो कितना आ जाएगा 20। तो यही चीज़ है, यहाँ से आप लैंग्वेज देख लीजिएगा बच्चों, ठीक। कहाँ गया, ये रहा साइकिल का, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट आता है स्टूडेंट्स आपका बस और कार, या तो बस से जाते हो या तो कार से जाते हो, ठीक है ना। उनका परसेंटेज कितना है बस या कार का, बस और कार, ये कैसे निकालोगे, टोटल हो गया 100 और ऊपर कितना रखेंगे 40, ये लीजिए। देखो निकालना, आंसर निकालना बड़ी बात नहीं है, टू टू जा टू फाइव जा, बा-, बड़ी बात यह है कि इसको समझना, यानी कि टोटल का टू बाय फिफ्थ पार्ट जो है वो बस या कार का है, ठीक है ना। ये चीज हो गई। अब बच्चों लास्ट वाला देखिए, लास्ट में यहां पर देखिए, अगर आप लोग यहां पे देखोगे बच्चों, देखिए 15% क्या है, हेट है, मैथमेटिक्स को 15% बच्चे हेट करते हैं, और ये वाला जो शेडेड रीजन है, ठीक है, कैमरे में दिख रहा है, यस दिख रहा है, तो व्हाइट वाला पोर्शन किसको दिखा रहा है, हेट को। 15% बच्चे मैथ्स को हेट करते हैं क्लास में, बहुत बढ़िया सब्जेक्ट है, हेट नहीं करना चाहिए। और बचा कितना यहाँ पे देखिए, बच गया कितना, अब बताओ टोटल परसेंटेज को हम कितना मानते हैं, 100, तो 100 में से 15 चला गया, बताओ कितना बचा? 85। यानी कि बच्चों 85% क्या करते हैं? लव करते हैं इसको, मैथमेटिक्स को पसंद है उनको मैथमेटिक्स। बहुत बढ़िया परसेंटेज है, यानी कि हर एक सौ बच्चे में से 85 बच्चे जो है मैथ्स पसंद करते हैं। अच्छी बात है भाई, सबको करना चाहिए, ठीक है ना। तो बच्चों ध्यान से चेक करो, सबसे पहले अगर आप यहाँ पर निकालोगे क्या, fraction of the circle representing those who love mathematics, who love mathematics कितने लोग पसंद करते हैं? 85। तो 85% नीचे रख देंगे टोटल, टोटल कितना है? 100 है, ठीक। सॉल्व कर लेंगे। ओके बच्चों, चलिए आइए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। सो 5 से जाएगा, देखिए 5 से 85 को डिवाइड करो, जिन बच्चों को नहीं आता है रफ वर्क में करें। फाइव वन ज़ा फाइव, यहाँ बचेगा थ्री और ये वाला फाइव कॉपी करेंगे, फाइव सेवन ज़ा कितना होता है? थर्टी फाइव, कितना आ जाएगा? सेवनटीन आ जाएगा, ठीक। और नीचे फाइव टू ज़ा टेन होता है और ये वाला जीरो पीछे वाला ऐसे लग जाएगा, सेवनटीन बाय ट्वेंटी, यानी कि टोटल का seventy by twenty part, seventy by seventeen by twenty part क्या करता है? मैथमेटिक्स को लव करता है, पसंद करता है, ठीक। इसी तरीके से हेट करने वाले, हेट मत करो यार मैथमेटिक्स को बच्चों, ठीक है। टोटल कितना रखेंगे? हंड्रेड। हंड्रेड में से फिफ्टीन परसेंट, यानी कि हंड्रेड में से फिफ्टीन लोग, हर एक फिफ्टी परसेंट का मतलब क्या होता है कि अगर हम टोटल पॉपुलेशन को हंड्रेड माने तो उसमें से फिफ्टीन लोग इसको क्या करते हैं? पसंद करते हैं, ये मतलब है। अब देखो फाइव थ्री ज़ा और फाइव ट्वेंटी ज़ा हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा? थ्री बाई ट्वेंटी। यहाँ से आप लैंग्वेज देख लेना, fraction of the circle representing those who hate mathematics is equals to fifty fifteen percent, fifteen percent means सौ में से पंद्रह लोग, यानी कि थ्री बाई ट्वेंटी, यानी कि टोटल का थ्री बाई ट्वेंटी पार्ट जो है वो मैथमेटिक्स को क्या करता है? हेट करता है, ओके, जो कि नहीं करना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब एक बात और मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि जितने भी फ्रैक्शन आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, चाहे पार्ट वन में आंसर आ रहा हो, चाहे पार्ट टू में आंसर आ रहा हो, चाहे पार्ट थ्री में आंसर आ रहा हो, पार्ट, ठीक है, आपको जितने भी फ्रैक्शन हैं उसको ऐड करने पर हमेशा वन मिलता है, याद रख लीजिएगा। वन का मतलब क्या होता है? टोटल। जैसे कि यहाँ गर्ल्स का फ्रैक्शन कितना था? वन अपॉइंट टू, बॉयज का कितना था? वन अपॉइंट टू। अब आप खुद सोचो, अगर आप वन अपॉइंट टू को वन अपॉइंट टू में ऐड करोगे तो आंसर कितना आता है? वन ही तो आता है, करके देख लीजिए, ठीक। इसी तरीके से यहाँ पर बच्चों वॉक का कितना आया था, जाके देखिए यहाँ से, वॉक का आया था टू बाय फाइव, ठीक। बस और कार का भी फ्रैक्शन कितना आया था? टू बाय फाइव, ठीक। और साइकिल का कितना आया था? वन बाय फाइव। अगर आप इन सबको ऐड करेंगे जितने भी फ्रैक्शंस हैं, याद रखिएगा pie charts में जितने भी फ्रैक्शंस आते हैं सबको अगर हम ऐड करेंगे हमेशा आंसर वन आना चाहिए, तभी आपका आंसर सही है। सो टू बाय फाइव और प्लस टू बाय फाइव और प्लस वन बाय फाइव। अब ये तो सबको पता है कि नीचे नंबर अगर सेम है तो उसको कॉपी कर देंगे और ऊपर वाले नंबर्स को डायरेक्टली ऐड कर देंगे। Two plus two plus one कितना आ जाएगा? फाइव बाय फाइव, ये लीजिए, फाइव वन ज़ा फाइव वन ज़ा वन बाय वन, वापस कितना आ गया? वन आ गया, ठीक। उसके बाद लास्ट वाला पोर्शन देखिए बच्चों, <clears throat> तो लास्ट वाले में देखिए कितना है, यहाँ पर देखिए आपका लव वाला फ्रैक्शन कितना था? सेवनटीन बाय ट्वेंटी, ये लीजिए, और हेट वाला कितना आ रहा था? थ्री बाय ट्वेंटी, यहाँ लिख देता हूँ छोटा सा थ्री बाय ट्वेंटी। यदि हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ से देख लीजिए सेवनटीन बाय ट्वेंटी और प्लस थ्री बाय ट्वेंटी, तो एलसीएम कितना आ जाएगा? ट्वेंटी, ओके। ऊपर क्या हो जाएगा? Seventeen plus three, seventeen plus three यानी कि कितना आ जाएगा? ट्वेंटी बाय ट्वेंटी, और ट्वेंटी बाय ट्वेंटी कितना होता है? ट्वेंटी वन द ट्वेंटी वन द वन अपॉन वन वन, फिर से वन आ गया। तो इस तरीके से, ओके।